दोस्तों नमस्कार यहां बात करते में योग आयरवेज स्वास्ति के बारे में किस प्रकार से अपने आहार व्यार को ठीक रखकर संतुलित रखकर रोगमुक्तर आ जाए सुप्य जीवन जिया जाए मैं डॉक्टर मनमोन लखेडा आज बात करूँगा भारती परंपरच चिक लाइवरेरी TKDL दोस्तों आप जानते हो कि जब से भारत के प्रधानमंत्री मानिये स्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 से भारत का प्रधानमंत्री बने तब से दोस्तों प्राचीन परंपरागत चिकसा पद्दत जिसे दोस्तों आयुस के नाम से भी जाना जाता है तब से दो लिखा जा रहा है सबसे पहले दोस्तों मानिनिय प्रधान मंत्री ने इस परंपरागत प्राचीन चिकसा पद्धति के लिए अलग से आयुस मंत्रालाय का निर्मान किया आयुस मंत्रालाय को बनाया फिर दोस्तों विश्व योग डे विश्व को योग का दिवस दिया फिर द जिसका नतीजा दोस्तो साब दिखाई दे रहा है दोस्तो विश्व भारत की बिरासत भारत की प्राचीन बिकसित चिकसा पद्धति को जान रहा है समझ रहा है उसका भरपूर फैदा उठाने पे लगा है और दोस्तो इस भारती बिरासत को दिल से स्विकार कर रहा है दोस्तो इस प्राचीन आयरवेदिक भारतिय पवित्र गरंथूं पर सोत करने पे लगा है उसे स्विकार कर रहा है दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं इसी कड़ी में भारत के स्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने कैबनिट फैसले में देश के परंपरागत चिकसा ज्यान के सरक्षन के ल देश के परंपरागत चिकसा ज्यान के सरक्षन के लिए बनाई गई ट्रेडिस्ना नौलेज डिजिटल लाइबरेरी जिसे टी के डी एल कहते है कि फार्मूले अब दोस्तो सोत करताओं की भी पहुंच में होंगे दोस्तो अभी तक सिर्प चौदा अंतरास्तिय पेटेंट कारले ही इस डिजिटल लाइबरेरी से जानकारी ले सकते थे ले सकते थे दोस्तो अब भारती सोत करताओं को भी इसका लाब मिलेगा हलांकि दोस्तो उन्हें इसके लिए कुछ सुलक चुकाना होगा देना होगा दोस्तो माननिय प्रदानमंत्री सिरी नरेंद्र मोदी की अधिक्स्ता में हुई केंद्रिय मंत्र मंडल की बैठक में या निर्नय लिया गया दोस्तो भारती परंपरागत चिक्सा ज्यान पर विदेशु में हो रहे पेटेंट को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने 2001 में दोस्तो TKDL बनाया था दोस्तो इसमें आयरवेद, यूनानी, सिद्धा, सेवा, रिक्पा और योग के 4.24 लाग फॉर्मुले को पांच अंतराष्टिय भासाओं अंगरेजी, जर्मन, स्पेनिस, फ्रेंच और जापानी भासाओं में डिजिटल फार्मेट में तयार किया गया था दोस्तो इसके बाद 14 अंतराष्टिय पेटेंट कारालेव को इसके निसूलक एक्सेज परदान किया गया था दोस्तो इससे परंपरागत भारती चिक्सा ग्यान पर विदेशु में पेटेंट होने का सिलसिला रुख गया था दोस्तो टी के डी अल अपनी मकसद में तो सपल रहा लेकिन दोस्तो इसके चलते भारत में भी इन छेत्रों में अपेक्सित सोथ नहीं हो पा रहे थे इसलिए दोस्तो अब सरकार ने इसे भारती सोथ करताओं के लिए भी खोलने का फैसला किया है विदेशी सोथ करताओं के लिए भी खोलेंगे दोस्तो भारत के मंत्र मंडल की बैठक के बाद सूसना परसारन मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि पहले भारती सोथ करताओं के लिए इसे खोला जाएगा दोस्तो इसके बाद दूसरे देशों के सोथ करताओं के लिए भी इसे खोलेंगे दोस्तो सोथ करताओं को एक यूजर एग्रिमेंट करना होगा तथा दोस्तो इसका सुल्क भी चुकाना होगा दोस्तो उन्होंने कहा कि इससे सोत करताओं को विशेश लाब होगा तथा दोस्तो उपलब्द जानकारी से आगे का सोत कारे कर सकेंगे, भारत के परसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि आदिवासियों के परंपरागत ज्यान या नौलेज से जूड़ी जानकारी सि समुदाए की सैमयति से ही साजा की जाएगे, और दोस्तो यदि उससे कोई आय खोती है, कोई आमदानी होती है तो दोस्तो उसे उसी समुदाए के कल्यान के लिए खर्च किया जाएगा, दोस्तो TKDL का निर्मान बैग्जानिक एवं उद्धमट्योगिक अनुशंदान और लेते रही यूग आयर बे स्वास्ते संबंदी नहीं नहीं जानकारिया नमस्कार